हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. फटाफट से एक रिव्यू कर लेते हैं यार ब्लैक क्रैब का, क्योंकि ये जो मूवी है इसका थीम बहुत अच्छा है, इसका मैसेज बहुत अच्छा है, but at the same time थोड़ी एग्जीक्यूशन इसकी पुअर है। तो जो लोग ऐसी मूवीज देखना चाहते हैं जिसके स्टोरी के अंदर गंभीरता होती है, बट let's say director साहब से चूक हो गई तो वो ज़्यादा बढ़िया मूवी नहीं बना पाए। और हम ये डिस्कस करेंगे कि इसका अंडरलाइन करंट था क्या, फ्लेवर था क्या। बेसिकली uh, ऐसा कुछ हुआ है कि हर तरफ वॉर ही वॉर है और स्वीडन बेस्ड है, ये स्वीडन एक्शन है यहाँ पर। और स्वीडिश जगहों पे मतलब आपको गुमनामियाँ दिखेंगी, बड़े बड़े लैंडस्केप दिखेंगे और रॉ नेचर दिखेगी, पहाड़ दिखेंगे, उसके अलावा आपको फ्रोजन सीज दिखेंगी, ये सब सीनिक चीज़ें आपको दिखेंगी। But at the same time ये सीनिक चीज़ के पीछे जो हैवानियत है ह्यूमन बींग्स की, वॉर जोन की, वो भी आपको दिखती है और आप कुछ रिलेट भी कर सकते हैं जो रशिया और यूक्रेन के अंदर हो रहा है। अब यहाँ पर कुछ ब्रेव सोल्जर्स जो हैं आ, कुछ एक सी को क्रॉस करके एक पैकेज ले जा सकते हैं जिसकी वजह से ये वॉर एंड हो सकती है। अब इसके अंदर चूज़ किया जाता है एक मैडम को जिसका नाम है Noomi Rapace, और उनका जो कैरेक्टर है एड का यहाँ पर, उनके पास तीन और छः और सोल्जर्स होते हैं जिनको ये फ्रोज़न सी को क्रॉस करते हुए एक पैकेज वहाँ लेके जाना है, कुछ डिस्ट्रॉय वगैरह कुछ करना है, ज़्यादा मैं बताऊंगा नहीं, जिसकी वजह से वॉर एंड हो सकती है। तो क्या तो पहली बात उसको ये इन्फॉर्मेशन ठीक मिली है कि नहीं मिली है, और दूसरा वो क्यों एज अ स्पीड स्कीइंग जो करते हैं उसके ऊपर आइस स्कीइंग जो करते हैं, वो उसका क्या पर्पस है इन सोल्जर्स के साथ जाने का, वो आपको यहाँ पर डिस्कवर होता है। और ट्रेलर में थोड़ा सा बता दिया जाता है कि वहाँ पर across this thing is her daughter, तो उसको डॉटर से मिलना है इसलिए उसका वहाँ पर जाना ज़रूरी है। अब ये जो मूवी है ना दोस्तों, ये मोरालिटीज़ के अंदर फंस के रह जाती है। मोरालिटीज़ ये हैं कि अगर वो वहाँ पर जाती है और ये सब चीज़ें कंप्लीट करती है, और वो इसीलिए कर रही है, एज एन ऑर्डर कर रही है, क्योंकि उसको ये बताया गया है कि अक्रॉस उसकी डॉटर है। अब मोरालिटी ये है कि जो उसको बताया गया है कि क्या वो सही है कि नहीं है, अगर वो सही नहीं है तो पूरी ह्यूमैनिटी डिस्ट्रॉय हो सकती है। तो वो क्या डिसीजन लेती है और किस तरीके से उस झंझोल में फंस जाती है, क्या वो उसको करेक्ट भी कर पाती है कि नहीं कर पाती है, एंड में उसकी ह्यूमन चॉइस क्या होती है, यही सब चीज़ें आपको फिगर आउट करनी होती हैं। कि आप बीच में आके एंटिसिपेट करते हैं, बीच में आके आप फिगर आउट करते हैं कि एक्चुअली में हुआ क्या है और क्यों इसको ये इतनी अजीब सी चॉइस लेनी पड़ रही है। अब देखो दोस्तों, जिस तरीके की ये मूवी है वहाँ पर आपको एक बहुत ही बेहतरीन कलाकार की ज़रूरत है। तो Noomi Rapace जो कि यहाँ पर मेन लीडिंग लेडी है, उसको आपने the trip नाम की एक कॉमेडी एक्शन मूवी के अंदर भी देखा होगा। वो काफ़ी सारी स्वीडिश Netflix की मूवी में आती रहती हैं, काफ़ी बेहतरीन एक्ट्रेस हैं। तो वो जो एक्सप्रेशन चाहिए एक मॉम वाले, केयरिंग मॉम वाले, और एक सोल्जर, एक पर्पस ड्रिवन वाले, and somebody who has been slightly brain washed कि ये तुम्हारा पर्पस है, और उसके बाद वो क्या उन बेड़ियों से निकल के अपनी चॉइस ले पाते कि नहीं ले पाती है, ये जो एक्सप्रेशन की वैरायटी है वो मैडम ने अच्छी दी है। और साथ ही साथ में जिस तरीके के आपको विजुअल्स चाहिए थे, जो जैसे कहते हैं ना मौत का मंजर दिखाने के लिए आपको गुमनामियाँ दिखानी होती है, तो जिस तरीके के स्वीडिश लंबे लंबे प्लेन माउंटेन्स केव्स दिखाने चाहिए थे वो भी उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से उसको एक्सप्लॉइट किया है। जो चीज़ नहीं अच्छी करी है वो ये अच्छी नहीं करी है कि जब आप एज अ टीम जाते हैं तो टीम के अंदर कोलैबोरेशन, स्ट्रैटेजी और कहीं ना कहीं हमने ये देखा है कि जब सोल्जर्स साथ में जाते हैं तो एक दूसरे से गुफ्तगू करते रहते हैं अपनी लाइफ के बारे में, जिससे हमें उन कैरेक्टर से और ज़्यादा लगाव होता है। ऐसा कुछ भी नहीं होता है। तो it's a very straight forward story. यहाँ पर क्रॉस कर रहे हैं, जो मर गया बीच में मर गया, जो आगे बढ़ गया सो बढ़ गया। दूसरा क्या पर्पस है, कौन एनिमी है, ये ज़्यादा क्लैरिटी आती नहीं है। ये सिर्फ एक नोशनल चीज़ है, जैसे बीच में कोई मूवी का एक पार्ट है कि आ, कुछ लड़ाई चल रही है, उस लड़ाई को एंड करने के लिए कुछ शायद मतलबी लोग हैं, अब मैडम क्या चॉइस लेंगे उसके ऊपर डिपेंडेंट हो जाता है। तो आप टोटली, जैसे मैं आपको समझा रहा हूँ, मैं भी कंफ्यूज हो जाऊंगा और आप भी कंफ्यूज हो जाओगे, बट अल्टीमेटली जब आप इस मूवी को ख़त्म कर लोगे तो आप यही इसका निष्कर्ष निकालोगे कि शायद it's a choice of moralities कि क्या अपने बेनिफिट के लिए आप पूरी ह्यूमैनिटी को डिस्ट्रॉय करोगे कि नहीं करोगे। यही सब चॉइस के बारे में है। कोई बहुत आउटस्टैंडिंग सी मूवी नहीं है, बट ये जो क्रक्स है वो इसका ये है। विजुअली जैसे मैंने बोला बहुत अच्छी लगी आपको देखने के लिए, म्यूज़िक अच्छा है जितना भी है, ज़्यादा रोल नहीं है उसका। एक्टिंग के अंदर सारी सारी चीज़ें होनी चाहिए थी, वो Noomi Rapace ने बहुत अच्छे अच्छे से करी हैं। But at the same time जो ग्रेविटी होनी चाहिए थी स्टोरी को बिल्डअप करने के लिए, ताकि we start feeling for the character and we start feeling for the purpose, वो मिस आउट हो जाता है। वो आपको जैसे मैंने बताया आपको ढूंढना पड़ता है कि क्या मैसेजिंग देने की कोशिश कर रहे हैं डायरेक्टर साहब, और बहुत ज़्यादा लेयर्ड हो जाता है। तो यही सब है, इसकी वजह से मैं इसका movie Shuvie स्कोर भी रखूँगा सी। ये बेहतरीन मूवी हो सकती थी, बट ये बहुत पुअरली डायरेक्टेड है और बहुत ही पुअर तरीके से इसका I would say editing भी हुई है। दो घंटे की मूवी है ये, एक घंटे से ज़्यादा की मूवी है नहीं, क्योंकि इसका मुद्दा ही इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। ये बहुत ही thin line paper thin line जैसे कहते हैं ना प्लॉट्स हैं, उस तरीके का प्लॉट है ये। इसको इतना ज़्यादा स्ट्रेच करना चाहिए ही नहीं था। तो फिर मिलते हैं एक और रिव्यू एक और अपडेट के साथ। Don't forget to subscribe the channel. Bye bye.